नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अतुल और ये है Samsung Galaxy Device. दोस्तों जैसे कि आपको पता होगा, सैमसंग के फोन में वन you I five के बाद एक ऐसा फीचर ऐड किया गया है जिसके जरिए आप जान सकते हो कि आपके फोन में बैकग्राउंड में कौन कौन से ऐप्स रन कर रहे हैं और आप चाहो तो उन्हें वन टैप में वहीं से स्टॉप कर सकते हो। तो ये जो फीचर है आपको देखने मिलता है रिसेंट ऐप्स में। तो अगर आप जाओगे रिसेंट ऐप्स में, ऊपर में आपको मिलेगी एक रो जहां पे लिखा होगा एक्टिव इन बैकग्राउंड, मतलब कि कितने ऐप्स एक्टिव हैं। और अगर आप इस पर टैप करोगे तो आपको मिलेंगे कितने और कौन कौन से ऐप्स एक्टिव है, कितने टाइम से जो ऐप्स है बैकग्राउंड में एक्टिव है। और अगर आप चाहो तो यही से वन टैप में स्टॉप पे टैप करके इनकी एक्टिविटी को स्टॉप कर सकते हो। हालांकि आप में से कई सारे लोग इस फीचर को यूज नहीं करना चाहते। अगर आप इस फीचर को डिसेबल करना चाहते हो या आप इस रो को यहाँ से रिमूव करना चाहते हो तो आप इसे रिमूव भी कर सकते हो। ये जो लाइन है यहाँ पे शो नहीं करेगी। तो इस फीचर को यहाँ से डिसेबल करने के लिए आपको डाउनलोड करना है गुडलॉक को। तो जाइए गैलेक्सी स्टोर में और आपको सर्च करना है गुडलॉक। फिर आपको इस ऐप पे टैप करना है और यहाँ पे करना है इसे इंस्टॉल। तो मैंने इसे ऑलरेडी इंस्टॉल कर लिया है, आपको करना है इसे ओपन। फिर आपको यहाँ पे मिलेंगे नीचे दो टैब्स, मेकअप और लाइफ अप। आपको मेकअप पे टैप करना है और नीचे आना है, यहाँ पे शो करेगा होम अप। आपको एरो पे टैप करना है इसे डाउनलोड करने के लिए। इंस्टॉल पे टैप कीजिए तो होम अप इंस्टॉल हो चुका है। लेकिन अगर आपके फोन में गैलेक्सी स्टोर में गुडलॉक सर्च करने पे गुडलॉक शो नहीं कर रहा है, जैसे कि आप देखोगे यहाँ पे मैं सर्च कर रहा हूँ तो यहाँ पे शो कर रहा है, लेकिन आपके फोन में अगर गुडलॉक इस तरीके से शो नहीं कर रहा है तो आपको अलग तरीके से अपने फोन में गुडलॉक को डाउनलोड करना है, जिसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियोस बनाए हैं। तो आप उस वीडियो को फॉलो करके अपने फोन में गुडलॉक और होम अप को डाउनलोड कर सकते हो। गुडलॉक में कई सारे मॉड्यूल होते हैं, जैसे कि आप देख पा रहे हो इतने सारे मॉड्यूल हैं लाइफ अप में भी और मेकअप में भी, लेकिन हमें जरूरत है केवल होम अप की। तो इसे ओपन कीजिए, स्टार्ट कीजिए, परमिशन को अलाउ कीजिए, इसे ऑन कीजिए। फिर जाइए नीचे टास्क चेंजर में, इसे ओपन कीजिए, इसे ऑन कीजिए। सबसे बड़ा एडवांटेज ये है इस ऐप का कि आप जो रिसेंट ऐप्स की स्टाइल है उसे चेंज कर सकते हो। ये है लिस्ट और ये है ग्रिड। तो आप देखोगे इस तरीके से आपके ऐप्स शो करेंगे रिसेंट व्यू में। अगर आप करोगे स्टैक तो इस तरीके से आपको आईफोन की तरह स्टैक शो करेंगे। ये है वर्टिकल लिस्ट इस तरीके से, और ये है स्लिम लिस्ट। और अगर आप कोई भी लेआउट चूज करोगे तो आप देखोगे अब आपको यहाँ पे कोई भी एक्टिव इन बैकग्राउंड का जो ऑप्शन है शो नहीं करेगा, तो आप उसे इस तरीके से हाइड कर सकते हो। हालांकि यहाँ पे एक नंबर आपको शो करेगा, कोई भी नंबर यहाँ पे हो सकता है सर्कल में। और अगर आप इस पर टैप करोगे तो आपको शो करेंगे कि कितने ऐप्स बैकग्राउंड में रन कर रहे हैं, आप देख सकते हो। हालांकि जो लिखा हुआ था एक्टिव इन बैकग्राउंड उसे आप शॉर्ट कर दिया गया, बस आपको यहाँ पे नंबर देखने मिलेगा। लेकिन अगर आप इस नंबर को भी हाइड करना चाहते हो यहाँ से, तो आपको क्या करना है, आप कोई भी लेआउट चूज करते हो तो आपको नीचे आना है और यहाँ पे सर्च बार को ऑफ करना है। इसके बाद अगर आप देखोगे अब आपको नंबर भी शो नहीं करेगा। मतलब कि आप इस तरीके से अपने फोन से कंप्लीटली जो एक्टिव इन बैकग्राउंड का जो फीचर है उसे डिसेबल कर सकते हो। अब आप कोई भी लेआउट चूज करोगे तो आपको नंबर भी शो नहीं करेगा और एक्टिव ऐप्स इन बैकग्राउंड भी शो नहीं करेगा।
इस तरीके से आप एक्टिव ऐप्स इन बैकग्राउंड को डिसेबल कर सकते हो अपने फोन से। तो अगर आपको डिसेबल करना हो तो आपको गुडलॉक के जरिए इस तरीके से उसे डिसेबल करना है। तो अगर मैं करूंगा सर्च बार को ऑन तो आप देखोगे अब यहाँ पे नंबर शो करेगा, लेकिन अगर मैं सर्च बार को ऑफ करूंगा तो अब यहाँ पे नंबर शो नहीं करेगा। तो ये था इस वीडियो में। अगर आपको कोई भी सवाल हो तो आप हमें पूछ सकते हो। आप मुझे इंस्टाग्राम पे या फिर ट्विटर पे भी मैसेज कर सकते हो। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।